दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, रात के तीन से पांच बजे के बीच नींद खुलने के पीछे का क्या है राज? जी हां दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपकी नींद रात तीन से पांच बजे के बीच खुलती है तो इसका राज आखिर क्या है। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं वीडियो के माध्यम से। लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी जानकारी से रूबरू करवाने वाले हैं जिसके बारे में जानकर यकीनन आप भी हैरान हो जाएंगे। जी हां दोस्तों, बता दें कि यह जानकारी आपकी नींद से जुड़ी है। दरअसल शास्त्रों के अनुसार ऐसा कहा जाता है कि अगर किसी व्यक्ति की नींद तीन से पांच बजे के बीच खुलती है तो इसके पीछे किसी न किसी दिव्य शक्ति का इशारा जरूर छुपा होता है। दोस्तों, अब इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो आपको पूरा वीडियो देखने के बाद ही पता चलेगा। तो चलिए अब आपको इस दिलचस्प जानकारी के बारे में जरा विस्तार से बताते हैं। दोस्तों, बहरहाल कई बार ऐसा होता है कि रात को काफी गहरी नींद सोने के बाद भी व्यक्ति की नींद अचानक बीच में ही खुल जाती है। हालांकि कुछ लोग इसे नॉर्मल सी बात समझकर नजरअंदाज कर देते हैं और दोबारा सो जाते हैं, मगर हम आपको बता दें कि अगर आपकी नींद ऐसे ही अचानक खुल जाती है तो यह वास्तव में बिल्कुल भी नॉर्मल सी बात नहीं है। दोस्तों, इसलिए इस गलती से एक भी चीज को नजरअंदाज ना करें। दोस्तों, यानी अगर हम सीधे शब्दों में कहें तो इसके पीछे भी बहुत से संकेत छिपे होते हैं। अब इसमें तो कोई शक नहीं है कि इस दुनिया में व्यक्ति के जीवन में कोई भी चीज बेवजह नहीं होती है। यहां तक कि व्यक्ति जब नींद में सपना भी देखता है तो उस सपने का कोई ना कोई मतलब जरूर होता है। दोस्तों, इसलिए आज हम आपको बताएंगे कि तीन से पांच बजे के बीच नींद खुलने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, गौरतलब है कि सुबह तीन से पांच बजे के बीच के समय को अमृत वेला कहा जाता है। यही वजह है कि इस दौरान कई अलौकिक शक्तियों का प्रभाव भी होता है। दोस्तों, बता दें कि यह शक्तियां आपको कई तरह के संकेत देती हैं और आपको इन संकेतों को केवल समझने की जरूरत है। इसके साथ ही आपको जानकर खुशी होगी कि यह अलौकिक शक्तियां तीन से पांच बजे के बीच केवल उन्हीं लोगों को जगाती हैं जिन्हें ये खुश देखना चाहती हैं। जी हाँ दोस्तों, इसका मतलब यह है कि अगर आपकी नींद तीन से पांच बजे के बीच खुलती है तो यह शक्तियां आपको खुशियां देने का इशारा कर रही हैं।
दोस्तों, बता दें कि तीन से पांच बजे के बीच आंख खुलने का मतलब यह है कि आपके घर में धन और धान्य में वृद्धि होने वाली है और आपके घर खुशियां आने वाली हैं। अब यूं तो सुबह उठना केवल मन के लिए ही नहीं बल्कि स्वास्थ्य के लिए भी काफी अच्छा होता है, मगर सुबह उठने के कई धार्मिक लाभ भी होते हैं। दोस्तों, बहरहाल जो लोग सुबह जल्दी उठते हैं वह हमेशा खुद को फ्रेश महसूस करते हैं। दोस्तों, इसके साथ ही सुबह जल्दी उठने वाले लोग कुदरत का भी भरपूर आनंद लेते हैं। इसलिए अगर आपकी नींद भी तीन से पांच बजे के बीच खुलती है तो आप वास्तव में काफी भाग्यशाली हैं। दोस्तों, हालांकि इस दुनिया में ऐसे बहुत से लोग हैं जो शास्त्रों में कही गई बातों पर यकीन नहीं करते हैं, मगर हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शास्त्रों में कोई भी बात बेवजह नहीं कही जाती है। जी हाँ दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार जो लोग तीन से पांच बजे के बीच उठते हैं या जिनकी नींद इस दौरान खुलती है वो लोग वास्तव में खुशकिस्मत ही होते हैं। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और इस जानकारी को दोस्तों के साथ दिल खोलकर शेयर कीजिए, क्योंकि जितने लोगों तक ये बात पहुंचेगी उतना ही लोगों को लाभ होगा। चलिए दोस्तों, मैं मिलता हूं अगले वीडियो में। तब तक आप रहिए स्टे मोटिवेट, स्टे फेयरलेस। और हाँ, चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।